नमस्कार दोस्तों, मैं जेएम कुशवाहा, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जेएम कुशवाहा में। यदि आप हमारे नए दोस्त हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में आई हुई बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। आज हम आप लोगों को बताएंगे कि online आवेदन लीव के लिए कैसे करेंगे। सबसे पहले आप अपने पोर्टल को खोल लीजिए। जब आप अपने पोर्टल को खोल लेंगे तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मेन जो हेड टैग्स हैं, जनरल दिया हुआ है, लीव मॉड्यूल दिया हुआ है, ट्रांसफ़र है, कई सारे हैं। तो आप लीव मॉड्यूल में जाके अप्लाई लीव करिएगा। वहाँ जाने के बाद में आप क्या करिए, सेलेक्ट ऑफिसर करिए। जैसे सेलेक्ट ऑफिसर करेंगे तो यहाँ पर यदि पहले से आपने ऐड नहीं करवाया तो आपको पहले ऐड करवाना होगा। तो ये जो ऑप्शन Add reporting Officer का दिया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करिए और जो डिटेल्स हैं इनको आप यहाँ से फिल कर लीजिए। जैसे डिटेल में क्या दिया हुआ है, ऑनलाइन सर्विस, तो आप लीव के लिए कर रहे हैं, लीव कर दीजिए। उसके बाद में स्टेट पहले से भरा हुआ है, ऑफिस ले, ले, लेवल है यहाँ पर ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर यहाँ पे डाल दीजिए। इसके बाद में डिस्ट्रिक्ट पहले से भरा हुआ है, ऑफिस कहाँ पर है, किस ब्लॉक में है, उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में डिजिग्नेशन है, तो किस पद पर आपका ऑफिसर है, जो बीईओ हैं तो वो आप ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर यहाँ पर इंटर कर दीजिए लिस्ट। इसके बाद में Reporting Officer आईडी होगी, वो आपको शो कर जाएगी, उसको आप नीचे से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में सेव और कैंसिल दो ऑप्शन दिए होंगे, तो आपको सेव वाले बटन पर क्लिक कर देना है। पूछेगा are you sure to update, तो आप ओके वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे वैसे data has been successfully saved करके ऑप्शन आ जाएगा। तो इस तरीके से आप Reporting Officer के डिटेल को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर लिस्ट में शो हो जाना चाहिए, लेकिन ये शो इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि आपको एक बार इसको लॉग आउट करना पड़ेगा। जब आप ये लॉग आउट कर लेंगे, दोबारा आप इसको खोलेंगे तो यहाँ पर आपके ऑफिसर की डिटेल दी होगी। तो अगर ये करना चाहें तो कह रहा है कि use session has been expired again to continue. Continue करने से पहले आपको दोबारा लॉगिन करना होगा। तो सबसे पहले आप यहाँ से ओके करके लॉग आउट कर लीजिए। फिर दोबारा हम ehrms login करेंगे। लॉगिन में आप अपनी बेसिक डिटेल करके अपने पोर्टल को पुनः खोल लीजिए। जैसे ही आप अपने पोर्टल को पुनः खोलेंगे तो लीव मॉड्यूल में जाना होगा। फिर से लीव मॉड्यूल में आप क्लिक कर लीजिए। जैसे क्लिक करेंगे अप्लाई लीव करिए। जैसे यहाँ से अप्लाई लीव करेंगे तो आपका जो Reporting Officer है वो अभी तक यहाँ पर नहीं दिया हुआ था, सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा था, लेकिन अब यहाँ पर आ चुका है क्योंकि आपने ऐड कर लिया था। ये प्रॉब्लम बहुत सारे मित्रों को आ रही थी, इसलिए हमको लगा कि ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी, इसलिए ये वीडियो बना रहे हैं। आप यहाँ सेकंड नंबर पर लीव टाइप की जगह पर आप जिस प्रकार की लीव लेना चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिसे मैटरनिटी लीव आपको लेना है यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में किस डेट से किस डेट तक आपको लेना है वो लिस्ट से निकाल लीजिए। इसके बाद में ground on which leaves is applied जो आपका हो सकता हो तो यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए। और से फिर सेवन नंबर में क्या करना है कि आपको एड्रेस लिखना है, तो आपका जो होम टाउन का एड्रेस हो उसको आप यहाँ पर डिटेल में फिल कर दीजिए। इसके बाद में क्या होगा, अपलोड अटैचमेंट, नीचे चूज फाइल में जाइए और जो आपकी पीडीएफ फाइल जितने डॉक्यूमेंट होंगे एक पीडीएफ फाइल ने में आपने बना लिए होंगे उनको करके फिर सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो ये लिख के आ रहा है लीव अप्लाइड सक्सेसफुली। और एक चीज़, दो एम बी से ज़्यादा आपकी फ़ाइल नहीं होनी चाहिए। कैम स्कैनर से आप स्कैन करके अपने डॉक्यूमेंट को पहले रख सकते हैं और देख सकते हैं दो एम बी से ज़्यादा तो नहीं है। फिर आप यू व्यू एप्लीकेशन में जाइए कि आप, आपका जो लीव का स्टेटस है वो कहाँ तक पहुँचा है, तो आप स्टेटस को देख सकते हैं कि अभी भी पेंडिंग में पड़ा हुआ है। जब ये अप्रूव्ड हो जाएगा तो यहाँ पर अप्रूवल का ग्रीन निशान बन के आ जाएगा। तो इस तरीके से आप लीव को अप्लाई कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए। धन्यवाद।